अपका नाम क्या है आपा सलमा सलमा उमर कितनी है 35 का रहनी के लिए योलेवडी कोनवा क्या आगे आपको क्या तकलिफ है गाट केंसल कहां पे बाद्रून की जोने टोलेट के जेगे पे कब मालूम पढ़ा है चार ते पांच महिने के बाद पता चला ना कब मालूम पढ़ा है पता अभी दो मैंने पढ़े क्या तकलिफ हो रही थी आपको तकलिफ बहुत हो रही थी बहुत ज्यादा और ब्लड भी जा रहा था था अच्छा अच्छा ने डॉक्तरों के पास भी गई हूं लोगों ने ऑपरेशन भी बतालगतरी के से बता है किया नाम बोले डॉक्तर मस्तान का यह नि हमारा आपको नंबर दिया पिर उसके बाद आपने दावाई शुरू किये अच्छा अच्छा पिर आठ दिन में चेंजिंग होते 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 अभी अलहांगों लिला इतना पर्ख है कि वो 90 75 80 परशन तक तो कमी आई है हां ठीक है अभी 20 परशन बाकी है दर्ध कम हो गया और गाट में भी कमी लग रहे हैं आपको और ब्लीडिंग अभी दवा खारी हूं तो मत कर तो ब्लीडिंग गिरती है नेकिन पहले कि जैसी नहीं नहीं एक अच्छा तो समझो आपको तकलिप वी कम हो गई है आप तब यह नॉमल हो गई है तो थो दिन में में आपको काफी रिकावरी हो गई है हम उम्मीद करते हैं कि यह 4-5 मैने बीए मसला हल हो जाएं जिससे क ये आपको हमेशा के लिए मसस्का आप इससे शुटका ना मिलें आपको ठीक है आपने डॉक्तर मस्तान के पास आए अलाज करें और आप इत्मीनान से है मुत्मईन है हमारे हिलाज से बहुत बहुत शुक्रिया थैंक्यू इंट्रुई देनी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया थैंक्यू